Dear students, welcome to class fourth.
Good morning students yes अब आज हम पार्ट तीन पढ़ेंगे, जैसे को तैसा, यानी जैसी करनी और वैसी ही भरनी। इसमें ये बताया गया है इस चैप्टर में कि बुरे काम का बुरा नतीजा होता है। अगर हम किसी के साथ में बुरा करेंगे तो लास्ट में हमारे साथ में भी बुरा होगा। और इसमें घोड़े के बारे में उपयोगी बातें बताई है और जिस, जो हमें धोखा देते हैं या जो धोखेबाज लोग होते हैं उनसे सावधान रहने के बारे में बताया है। आइए हम स्टोरी को शुरू करते हैं। उज्जैन नगर में हरिदास नाम का एक ब्राह्मण रहता था। वह भिक्षा मांगकर ही अपना गुजारा करता था। एक दिन उसे भिक्षा में एक सेर चावल मिले थे। सेर का मतलब होता है किलो। मौसम खराब होने के कारण वह चावल नहीं पका पाया। उसी नगर में सुनंदा नाम की एक औरत रहती थी। हरिदास ने सुनंदा को चावल दिए, उन्हें पकाने के लिए कहा। सुनंदा ने कहा कि उसके घर में चावल पकाने की हांडी नहीं है। तब हरिदास ने उसको एक हांडी दी और उसने उसमें चावल पकाने के लिए कहा। सुनंदा ने हंडिया में चावल पकाए और हरिदास के सामने लाकर रख दिए। हरिदास को हंडिया में एक पाव चावल कम लगे। हरिदास ने कहा, बहन, ये हंडिया कह रही है कि तुमने इसमें से एक पाव चावल निकाल लिए हैं। इस पर सुनंदा बोली, क्या तुम्हारी हंडिया बात भी करती है? इस हंडिया के बोलने से ही हमारे पेट का गुजारा हो रहा है। इस पर सुनंदा हंसी और बोली, हरिदास भाई, क्या मैं अकेली हूँ? मेरा कोई नहीं है। कम से कम ये हंडिया दे दो तो मैं इससे बात करके मेरे समय कट जाएगा। इसके लिए तुम जितने पैसे मांगोगे मैं तुम्हें दे दूंगी। इसकी कीमत पूरी दो हजार रुपये है। यदि तुम इतना पैसा दे सकती हो तो मैं यह हंडिया तुम्हें दे सकता हूँ। ठीक है, मैं इतना पैसा तुम्हें दूंगी। यह कहकर सुनंदा ने हरिदास को दो हजार रुपये दिए और हंडिया ले ली। हरिदास रुपए लेकर के चला गया। तो बच्चों, क्या आपको पता है क्या हंडिया बोलती है? नहीं ना। तो हरिदास ने सुनंदा को बेवकूफ बनाया। यहाँ पर उसने उसको धोखा दिया है। ठीक है, आगे का चैप्टर हम कल पढ़ेंगे। ठीक।